Bihar में राजनीतिक हलचल तेज हो चुकी है। वहीं सभी राजनीतिक पार्टियां 2024 के लोकसभा चुनाव की तैयारियों में जुट गई है। वहीं Bihar में अभी दावते इफ्तार का दौर चल रहा है। दरअसल Nitish Kumar दिल्ली गए हैं, लालू प्रसाद यादव से उनकी मुलाकात हुई है, वहीं कांग्रेस अध्यक्ष से भी उनकी मुलाकात होने वाली है। इसी बीच आपको बताते चले कि चिराग पासवान पर दाना डाला जा रहा है और ये कुछ भी नहीं कहा जा सकता कि अगला 2024 का जो लोकसभा चुनाव है चिराग पासवान किस गठबंधन के तहत लड़ेंगे, क्योंकि केसी त्यागी ने चिराग पासवान को खुला ऑफर दिया है। वहीं Tejashwi Yadav के यहाँ इफ्तार पार्टी का जो आयोजन किया गया था, वहाँ जब चिराग पासवान पहुंचे थे तो Nitish Kumar का घोर विरोधी चिराग पासवान को कहा जाता है, लेकिन Nitish Kumar के पैर छूकर चिराग पासवान ने आशीर्वाद लिया और तेजस्वी से गले मिलने की जो तस्वीरें वायरल हुई उसे देखकर लग रहा कि चिराग पासवान अब महागठबंधन में शामिल हो सकते हैं। लेकिन इसी बीच उनकी पार्टी के नेता राजू singh का एक बड़ा बयान आया है और उनका कहना है कि Tejashwi Yadav से चिराग पासवान के अच्छे संबंध हैं, व्यक्तिगत संबंध हैं और Nitish Kumar बुजुर्ग व्यक्ति हैं, इस वजह से चिराग पासवान ने Nitish Kumar के पैर छूकर आशीर्वाद लिया। वहीं Tejashwi Yadav से गले मिलना यानी कि एक व्यक्तिगत संबंध का ये कहा जा सकता है। इसी बीच आपको ये भी बताते चले कि दरअसल राजनीति का कुछ भी कहा नहीं जा सकता कि कब किस करवट बैठ जाए। वहीं आपको ये भी बताते चले कि पप्पू यादव को भी बुलाया गया था और पप्पू यादव भी पहुंचे थे और Tejashwi Yadav और पप्पू यादव सालों बाद एक दूसरे से मिले और बड़े ही खुशनुमा माहौल में मुलाकात हुई। उसके बाद पप्पू यादव ने भी कहा कि महागठबंधन में शामिल होकर अगला वह लोकसभा चुनाव लड़ना चाहते हैं। उन्होंने ये भी कहा कि विपक्ष को, सारे विपक्षी पार्टियों को एकजुट होकर 2024 का लोकसभा चुनाव लड़ना चाहिए, तभी मोदी को टक्कर दे सकते हैं। वरना पप्पू यादव ने भी ये साफ साफ कहा कि अगर विपक्षी दल एकजुट नहीं हुए तो Narendra Modi की सरकार बनना 2024 में फिर से तय है। इसी बीच आपको बताते चले कि Nitish Kumar दिल्ली रवाना हो चुके हैं, जहां Tejashwi Yadav से ईडी की पूछताछ चल रही थी। आपको ये भी बताते चले कि Tejashwi Yadav से 8 घंटे की मैराथन पूछताछ हुई है और जैसे किसी एक अदने से इंसान को किसी आम आदमी के साथ जो बिहेव किया जाता है, अभी तस्वीरें आपके स्क्रीन पे चल रही होगी, आप देख सकते हैं कि Tejashwi Yadav जो कि एक राज्य के उप मुख्यमंत्री है, लेकिन ईडी ऑफिस में उनकी क्या स्थिति हो जाती है। 8 घंटे तक उनसे पूछताछ हुई है और फिर उन्हें ईडी पूछताछ के लिए बुला सकती है। वहीं ईडी का कहना है कि Tejashwi Yadav पूछताछ में सहयोग नहीं कर रहे हैं। आपको बताते चले कि Nitish Kumar दिल्ली पहुंचे और उन्होंने लालू प्रसाद यादव से मुलाकात की। पिछली बार भी Nitish Kumar जब दिल्ली पहुंचे थे तो कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी ने उनसे मुलाकात करने से मना कर दिया था, लेकिन अब कुछ माहौल बदल चुका है और ये भी बताया जा रहा कि आज दिल्ली में विपक्षी दलों के बड़े बड़े नेताओं से Nitish Kumar की मुलाकात होगी। दिल्ली में खिचड़ी पकना शुरू हो चुका है। वहीं अब ये देखना बाकी होगा कि Nitish Kumar पीएम का चेहरा बन पाते हैं या नहीं, क्योंकि Nitish Kumar की ये सारी कोशिशें सिर्फ पीएम बनने को लेकर है और विपक्षी दलों को एकजुट करने की ये जो कहानी चल रही है। लेकिन अब ये भी कहना मुश्किल होगा कि विपक्षी दल एकजुट होंगे या नहीं, क्योंकि अमित शाह का एक बहुत बड़ा बयान आया था कि विपक्षी दलों को एकजुट करना बड़ा मुश्किल है। और अब लोकसभा चुनाव की तैयारियां शुरू हो चुकी है। Nitish Kumar भी पीएम रेस में शामिल है, वहीं ममता बनर्जी भी पीएम रेस में शामिल है और विपक्षी दलों में कहा जा रहा कि अनेकों नेता हैं जो कि पीएम रेस में शामिल है और ऐसा न हो जाए कहीं आपस में सर फुटौवल करके ये लोग Narendra Modi का रास्ता साफ कर दे। जुड़े रहे हमारे साथ। इस मामले में जैसे ही कोई नया अपडेट आएगा हम आप तक जरूर पहुंचाएंगे। जय हिंद, जय भारत, जय Bihar.